हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमरा यूटूब चनल चोपड़ा एजुकेशन और मैं हूँ हरसाय चोपड़ा दोस्तो नीद भहुत आती है पढ़ाई में मन नहीं लगता है नीद 2020 का एकजाम कब होगा ये सोच सोच कर पढ़ नहीं पाते हैं और ये सोच रहे हैं कि इस साल मेरे को एडमिशन लेना ही लेना है चाए कुछ भी हो जाए मगर लूंग कैसे मैं तो डंक से पढ़ ही नहीं पाता हूँ देश में चल रहे हैं मोजुदा हालात के चलते काफी सारे स्टुडेंट की ये समस्या है अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो इस वीडियो को जरूर देखिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन अवस्य से प्रेस करें सबसे पहले हम बात करते हैं नींद बहुत आती है और सोते ही रहते हैं उठने का मन नहीं करता है तो दोस्तो इस समस्या के समाधान के लिए आपको टाइम टेबिल बनाना होगा अगर आपकी दिंचरिया टाइम टेबिल के अनुसार होगी तो आप नए तो बोर होंगे और ही इदर उदर की बाते सोचेंगे और टाइम टेबिल को आप इस तरीके से सेट करें कि आप सुबह चार या पांच बजे अवस्य उठ जाएं क्योंकि सुबह जल्दी उठने से बहुत फाइदे हैं जो स्टुडेंट सुबह जल्दी उठता है वो ज्यादा उर्जावान होता है समरण सकती जादा होती है अगर आप अपने जिंदगी में कुछ पाना चाते हैं तो अपने सपनों को पूरा करना चाते हैं तो सुबह का समय आपके लिए गोल्दन पिरिड है सुबह बहुत अच्छी नींद आती है या तो इसे सोने में वेस्ट कर दो या फिर इसका करके अपने जिंदगी को ही गोल्द बना लो अभि आप मंजिल के करीब हैं और जो इंसान मंजिल के करीब आराम करने लगता है अपने स्टडी स्लो कर देता है वो इंसान बाक्यों से फिचट जाता है आपने खरगोस और कैछुएं की कहानी तो सुनी ही होगी तो दोस्तों अपने सपनों को पूरा करना है तो सुबह जल्दी उठकर study करो पांस साथ दिन में आपकी जल्दी उठने की habit हो जाएगी अभी से वेदर ऐसा चल रहा है कि सुबह सुबह बहुत ही मीठी मीठी नीद आती है रात को सोचकर सोते हैं कि सुबह चार बजे उठ जाओंगा मोबा में alarm भी लगा लेते हैं मगर चार बजे जब alarm बजता है तो उस मीठी मीठी नीद में आप alarm को कब बंद कर देते हैं पता ही नहीं चलता है और फिर सोते ही रहते हैं इस परकार की समस्या का उपाई ढूंडिए मोबाइल को दूर रखें ताकि उस alarm को बंद करने जाएं तब आपकी नींद तूट जाए मन में टाइम टेबिल को याद कीजे और अगर ये याद करो कि मैंने अभी पढ़ना सुरू नहीं किया तो मेरा चैप्टर छूट जाएगा मेरा ये वादा है कि अगर पांच या साथ दिन तक आप ऐसे करोगे तो उसके बाद आपको आगे अलारम भरने की आवश्यक्ता ही नहीं पड़ेगी आप की नींद डेली चार बजे खुल जाएगी उसके बाद आपको नींद ही नहीं आएगी हमारा सरीर एक मिटी के घड़े की तरह है हम इसको जैसा ढालना चाहिए वैसे ढल जाता है तो आपको एक तो जल्दी उठना है दूसरा टाइम टेबिल के अकॉर्डिंग स्टडी करना है अभी इन दिनों जो स्टुडेंट के साथ में दूसरी प्रोब्लम आ रही है वो यह है कि नीट की एक्जाम डेट फिक्स नहीं है इसके कारण स्टडी नहीं हो पाती है तो आप इसके लिए एक टारगेट सेट कर लें कि एक्जाम चाहे कभी भी हो 30 जून तक मेरे को एक्जाम के लिए रेडी हो जाना है क्योंकि एक्जाम इससे पहले तो हो नहीं सकती अगर बाद में होती है तो आपको स्टडी के लिए और भी टाइम मिल जाएगा तो आप ये मान कर स्टडी करो कि 30 जून तक मेरे को एक्जाम के लिए रेडी रहना है इसके बाद जो नेक्स्ट स्टडी में प्रोब्लम आती है वो सबसे बड़ी प्रोब्लम ये है कि हम इस टेंशन में रहते हैं कि इस बार मेरा एडमिसन होगा या नहीं होगा अगर एडमिसन नहीं होगा तो क्या होगा तो दोस्तों आपका काम है स्टडी करना रेजल्ट की चिंता आप छोड़ दो और अगर आप मेहनत करोगे तो उसका रेजल्ट अच्छा ही रहेगा आज तक हर इनसान को टेंशन से नुक्सान ही हुआ है फाइदा कोई नहीं हुआ है आपको अच्छा आउसर मिला है और अच्छा मोका मिला है अभी स्टडी करने का तो इसको बिल्कुल भी वेस्ट ने करते हुए स्टडी करो आप अवज से ही सपल होंगे तो दोस्तों वीडियो के अंत में मेरा यही कहना है कि सुबह जल्दी उठकर स्टडी करो टाइम टी बेल के अनुसार टेंशन फिरी होकर स्टडी करो आप अच्छा स्कोर गैन कर पाओगे और अच्छे गवर्मेंट कोलेज में आपका एडमिसन होगा आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन प्रेस करें वीडियो को लाइक वा ज्यादा ज्यादा शेयर करें मिलते हैं नए जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आप से विदा जैहिंद